दोस्तों, Bihar Laghu Udyami Yojana 2024 को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट जारी की गई है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का हम कमेंट भी देखते थे कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका आवेदन छूट चुके थे, वो आवेदन नहीं कर पाए थे, या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने आवेदन तो किए थे लेकिन उनका क्या है कि सिलेक्शन लिस्ट में नाम नहीं जारी किया गया है। अब काफ़ी सारे लोग चाहते हैं इस योजना के लिए पुनः आवेदन करना, तो उन लोगों को यहाँ पर दोबारा मौका दिया जा रहा है। आप सभी का दोबारा से पोर्टल जो है खोलने की बात कही जा रही है। पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा कि दोबारा से आपकी पोर्टल कब से खोली जाएगी, इसमें किन लोगों को मौका मिलेगा, किस प्रकार आपकी आवेदन प्रक्रिया होगी, कितने रुपए का जो है बजट है उसकी भी जानकारी मैं आपको बताऊंगा और कितने लोगों को इस बार चयन प्रक्रिया होगा। तमाम जानकारी अगर आपको समझना है तो अंत तक जुड़े रहिएगा, पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी। Video अगर आपको पसंद आए तो इसे एक लाइक जरूर कीजिए। चाहते हैं इस प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को जरूर Subscribe Kare ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। जैसा कि पहले आप समझ लीजिए कि जो आपकी आवेदन हुई थी तेईस चौबीस वित्तीय सत्र के लिए हुई थी। अब इसमें जो बजट था वो अढ़ाई सौ करोड़ का था। अढ़ाई सौ करोड़ में आपने देखा होगा कि लिस्ट जो जारी किया गया है इसमें पचास हजार लोगों का नाम जारी किया गया है और एक वेटिंग लिस्ट भी है जिसमें बीस हजार लोगों का उसमें भी सिलेक्शन होगा, तो उसका भी लिस्ट बहुत जल्द जारी होगा। जैसे ही इन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसमें बहुत सारे लोग छटेंगे। छटने का कारण क्या है कि बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि सर हमने एक लाख बीस हज़ार का इनकम अपलोड कर दिया है फिर भी मेरा नाम आ चुका है। बहुत सारे लोगों का कहना था हमने नब्बे हज़ार का दिया फिर भी नाम आया था। तो अभी देखिए नाम आने के लिए तो आ ही जाएगा। अगर आपने इनकम सर्टिफिकेट के बदले में कास्ट सर्टिफिकेट भी अपलोड कर दिया होगा फिर भी नाम आ जाएगा। यहाँ पर क्योंकि कंप्यूटराइज रैंडमाइजेशन के थ्रू आपकी सिलेक्शन हुई है तो उसमें ज़्यादा कुछ देखा नहीं गया है। आपने आवेदन जो किया है उसके बिहाफ पर वो सिलेक्शन किया है, लेकिन मेन जो फंडा होता है सिलेक्शन होने के बाद आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत सारे लोग ऐसे छट जाएंगे जो गलत तरीके से आवेदन किए हैं, तो वैसे लोगों में जो छटेंगे तो फिर वेटिंग लिस्ट जारी होगा, उसमें जिन लोगों का नाम आएगा उन लोगों को बेनिफिट मिलेगा। तो ये समझ लीजिए। तो इस बार देखा है आपने पचास हज़ार लोगों को प्रावधान है मिलना है, बजट अढ़ाई सौ करोड़ का था, लेकिन अभी जो आपकी नई सत्र होने वाली है जैसे इकतीस मार्च 2024 के बाद आपकी वित्तीय वर्ष चेंज हो जाएगी, फिर आपकी चौबीस पच्चीस वित्तीय वर्ष हो जाएगी। तो इस वित्तीय वर्ष में आपकी फिर से आवेदन स्टार्ट होगी, मतलब अप्रैल महीने से लेकर आपकी दिसंबर महीने के बीच में कभी भी पोर्टल आपका लाइव हो सकता है वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए। इसमें आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं।
जो लोग का आवेदन नहीं हो पाया है या जो लोग का आवेदन हुआ है लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, उन लोगों को मौका इसमें मिलेगा। लेकिन जिनका नाम आ चुका है वो चाहेंगे फिर से अगले वित्तीय वर्ष में हम आवेदन करें तो ये संभव नहीं है, एक बार ही बेनिफिट मिलेगा और वैसे लोगों को भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर मान लीजिए आपके परिवार में आपको मिल गया, आप चाहेंगे हम अपने फादर के नाम से, मदर के नाम से या अपने भाई बहन किन्हीं के नाम से अप्लाई कर ले, तो ये भी संभव नहीं है। परिवार में एक लोगों को ही बेनिफिट मिलेगा। तो अब आपकी आवेदन अप्रैल महीने से लेकर दिसंबर महीने के बीच में कभी भी शुरू हो सकती है, जो कि 24-25 वित्तीय वर्ष के लिए है। इस बार जो आपकी सिलेक्शन होगी इसमें 2 लाख लोगों का चयन किया जाएगा। 2 लाख लोगों को कैसे चयन होगा तो समझ लीजिए, जैसा कि आपने देखा कि इस वर्ष जो आपकी प्रावधान बजट का था वो अढ़ाई सौ करोड़ का था, लेकिन अगले वित्तीय वर्ष यानी 24-25 के लिए जो बजट है वो जारी किया गया है, उसमें बताया गया कि 1000 करोड़ रुपए जो है इस अगले वित्तीय वर्ष में ये जारी किया जाएगा इस योजना के लिए। तो समझ लीजिए जब अढ़ाई सौ करोड़ रुपया था तब पचास हज़ार लोगों का हुआ है, तो एक हज़ार करोड़ में कितने लोगों का होगा, 2 लाख का लोगों का ऐसे ही चयन होगा। अब जिन लोगों का चयन होता जा रहा है उनका नाम जो है कटा जाता है। ऐसा नहीं है क्योंकि आप जानते होंगे इस योजना के लिए चौरानवे लाख कुछ लोगों को बेनिफिट देना है, तो चौरानवे लाख लोगों को जो बेनिफिट देना है एक साल में नहीं देना है। ये योजना पाँच सालों तक चलेगी। पाँच सालों तक जिन लोगों का बेनिफिट मिल पा रहा है उनका नाम हटता चला जाएगा, फिर जिन लोगों को बेनिफिट मिलना है उनको बेनिफिट मिलता चला जाएगा। इस प्रकार आपकी पूरी प्रक्रिया होगी। अब इस योजना का बेनिफिट अगर आप चाहते हैं लेना तो सबसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट क्या होता है कि इनकम सर्टिफिकेट है। अब बहुत सारे लोग इनकम सर्टिफिकेट ऑलरेडी बनाए होंगे, तो वो इनकम सर्टिफिकेट आपके एक सालों के लिए वैलिड होगा। ध्यान रखिएगा, जैसे ही एक साल से अगर अधिक होगा तो फिर आप कोशिश करिएगा नया इनकम सर्टिफिकेट बनाने का। अगर एक साल का अंदर का ही रहेगा तो फिर ये चल सकता है। इनकम सर्टिफिकेट कोशिश ये करना है साठ हज़ार, पैंसठ हज़ार, सत्तर हज़ार, सत्तर हज़ार से अधिक आप इनकम सर्टिफिकेट नहीं बनाए वो मान्य नहीं होगा। ऐसे बहत्तर हज़ार तक हो सकता है, लेकिन उससे अधिक मान्य नहीं होगा। अगर आप गलत तरीके से अपलोड भी कर देंगे, लगा भी देंगे, वो कोई काम का नहीं होगा। तो डॉक्यूमेंट इसमें ज़्यादा मांगा नहीं जाता है, मेन इनकम सर्टिफिकेट ही होता है। इसको आपको रेडी रखना है। बहुत जल्द आपकी आवेदन प्रक्रिया 2024 से 25 वित्तीय सत्र के लिए आपकी स्टार्ट होने वाले हैं। जैसे ही इसको लेकर जो फाइनल डेट आ जाएगा कि किस डेट से किस महीने से आपकी आवेदन स्टार्ट हो रही है, उस पर मैं डिटेल video आपको बनाकर जानकारी दे दूंगा। अप्लाई करने की भी प्रोसेस आपको बता दूंगा। बाकी हमारा ये अपडेट अगर आपको पसंद आया हो, पूरी जानकारी आपने समझा होगा, तो इस video को लाइक और इस video को शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।